कई बार आपको अपने लाइफ में इस तरह के सेंटेसेज बोलना पड़ता है जहां आप कहते हैं यहां एक हॉस्पीटल होना जरूरी है यहां एक कॉलेज होना जरूरी है जीने के लिए लाइट का होना जरूरी है वीडियो देखने के लिए इंटरनेट का होना जरूरी है या जिन्दा रहने के लिए पैसे का होना जरूरी है तो फ्रेंट्स इस तरह के सेंटेसे जहां आप कहते हैं किसी चीज का होना जरूरी है को बोलने के लिए आप इस structure का इस्तिमाल करके अपने sentences को बोलेंगे कैसे बोलेंगे आईए कुछ examples देखे ताकि आप इस बात को शांदर तरीके से समा सकें अगर आपको कहना हो यहाँ एक hospital होना जरूरी है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे There has to be a hospital here यानि यहाँ एक hospital होना जरूरी है यहाँ एक college होना जरूरी है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे There has to be a college here यानि यहाँ एक college होना जरूरी है मेरे गाओं में bus stop होना जरूरी है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे There has to be a bus stop in my village यानि मेरे गाओं में बस स्टॉप का होना जरूरी है अगर आपको कहना हो इस कस्वे में एक मॉल होना जरूरी है तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे अगर आपको कहना हो जीने के लिए बिजली का होना जरूरी है तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे यानि पढ़ने के लिए पैसे का होना जरूरी है अगर आपको कहना हो वहाँ जाने के लिए एक बाइक का होना जरूरी है तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे There has to be peace to sleep यानि सोने के लिए सकून का होना जरूरी है या सांती का होना जरूरी है तो friends, उम्मीद करता हूँ आपने इस टॉपिक को शांदार तरीके से सीखा अगर वाल कही आपने इस टॉपिक को शांदार तरीके से सीखा तो क्या इस टॉपिक पर कुछ eanises comment box में लिखेंगे कुछ eanises comment box में लिखें तकि मैं चेक करके बैदा सकों कि आपने सही सीखा या खलत फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे lessons के साथ ल्याव टक तक के लिए बाई लुवाज दे हमें